आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेकर हूँ OnePlus U Series U 1S 4K Android TV का Unboxing and Review अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा वाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाज़ी में आपको एक बेल आइकन मिलेगा वाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लाटेस्ट आपडेट आपको मिल जाएगा सब्सक्राइब लेट गर स्टाटेट तो फ्रेंड ये एक 50 इंस 4K Android TV है जिसमें आपको 2GB के RAM मिलता है और 16GB का मेमोरी मिलता है और एंडरेट भर्जन का बात करते हैं तो यहां पे एंडरेट 10 आपको मिल जाता है HDR 10 प्लस का सपोर्ट है और साउंड में आपको डॉल्बी साउंड मिल जाता है अगर हम बॉक्स पैक को देखेंगे तो बॉक्स में बहुत कुछ चीज लिखा गया है जैसे यह बॉक्स का फ्रांट साइड है तो डिजन बाइवाण प्लस है वाण प्लस यू सीरीज है वाण प्लस टीवी एंडरेट टीवी ओके गूगूल तो 4K Ultra HD लिखा गया है गामा इंजिन लिखा गया है और speaker now आपको मिलता है oxygen plate 2.0 मिलता है HDR 10 plus का support मिलता है co-tuned with dino audio आपको मिलता है और chrome cast built-in मिल जाता है और यह front side है और 15th diagonally आपको 15th का screen मिलता है तो यह box का back side है इसमें भी सब कुछ same लिखा गया है बट यहाँ पे कुछ photo दिया गया है जैसे आपको wall mount kit मिलता है power code मिलता है एक remote मिलता है और कुछ screws मिलता है तो यह screw को इस्तेमाल करके आप इसको wall mount भी कर सकते हैं और tabletop के उपर भी mount कर सकते हैं तो चलिए करते हैं इसका unboxing तो यह हमारा box pack है इसको open कर देते हैं तो जैसे यह open करते हैं तो पहले एक पाउस में उसका कुछ accessories मिलता है जो के मैं लास्ट में आपको दिखाने वाला हूं और यह side में उसका table mount stand मिलता है left and right दो मिलता है आपको तो यहां पर इसको हम open कर देते हैं तो table mount stand देखने के लिए कुछ ऐसा रहता है यह प्लास्टिक में बना है और यह पाउस के अंदर जो accessories यह उसको open कर देते हैं तो यह quick start guide है तो यह red cable clock का card मिलता है आपको और यह उसका wall mount kit है तो wall mount kit कुछ देखने के लिए ऐसा है तो यह wall में fix होता है उसके उपर दो bracket रहता है तो दो side में दो bracket रहता है तो यह bracket के through में आपका tv जो है wall mount हो जाता है और यहां पर एक ab का connector है और यह उसका power के वुल है एक end देखने के लिए इसा है दूसरा end two pin है तो यह हमारा tv का remote है तो मैं open कर क्याप को दिखा देता हूं तो यह हमारा remote है यह power button है यह dpad है यह back button है यह google assistant है यह home button है यह menu button है यह volume rockers तो दो hot keys मिलता है आपको netflix and amazon prime का तो यह जगा में दो 3a का battery लगता है तो यह tv का back side है यहां पर ethernet port है optical port है तीन HDMI port है इसमें HDMI EARC है दो USB port है RF का port है और AV port है तो सभी port side में दिया गया है तो टीवी का नीचे की तरफ एक power physical button है और एक microphone button है तो जैसे ही आप टीवी को power में connect करेंगे तो यहां पर दो light on होता है जैसे ही आप remote से power button trace करते हैं तो यह light जो है off हो जाता है तो मैं quickly अभी टीवी को setup कर देता हूं तो पहले आपको remote pairing करना पड़ेगा तो टीवी हमारा फास्ट पूट हो गया about में हम जाते हैं तो यह जगह में देख सकते हैं android 10 version आपको मिलता है out of box और यहां पर security page जो है 5 January 2021 का है तो यह जगह में कुछ system update आया है तो पहले हम update कर देते हैं तो टीवी का यह bottom में यहां पर उसका logo दिया गया है और यह जगह में एक microphone दिया गया है जैसे मैं आपको पहले दिखाया था तो अगर आपको कुछ भी voice command देना है तो आप दूर में बेटके भी voice command देते हैं तो भी आपका टीवी में वो search कर देता है तो यहां पर आपको थोड़ा बड़ा बेजल मिलता है but side and उपर आपको बहुत ही छोटा बेजल मिलता है जैसे यह जगह में आप देख सकते हैं तो अबरहल देखा जाए तो टीवी का build quality बहुत ही अच्छ मिलता है तो picture quality आपको कुछ-कुछ scene में बहुत ही आच्छा दिखेगा बट कुछ-कुछ situation में आपको picture quality बहुत ही disappointment करेगा तो जैसे आप यह scene देख सकते हैं कोई-कोई scene में आपको picture ज्यादा contrast लगेगा जैसे यह scene है इसमें यह ज्यादा contrast लगता है अगर आप contrast को कम भी कर लग नहीं पड़ता है बट कुछ-कुछ scene ऐसा भी आता है जिसमें आपको contrast लगेगा कुछ scene यह TV में अगर आप देखते हैं तो उसमें आपको oversaturated लगता है means color जो है oversaturated दिखता है बट कुछ-कुछ scene ऐसा भी है color आपको आच्छा भी लगता है तो यह जगह में आप अगर picture setting में जाते हैं तो backlight आपको यहां पर मिलता है और यहां पर global dimming मिलता है इसको भी आप high medium and low रख सकते हैं next मिलता है picture mode picture mode में भी आपको बहुत सारे mode दिया गया है and custom mode भी है आप उसको भी change कर सकते हैं बट यहां पर में जितना भी देखा अगर आप कोई भी mode change करते हैं या setting में कुछ भी change करते हैं तो जो problem में इसका बता है वो problem सभी जागा में continue होता है next आपको more setting में जाना है तो more setting में भी आपको बहुत सारे setting मिल जाता है तो advanced setting में आपको HDR mode मिलता है इसको आप auto में set कर सकते हैं या off कर सकते हैं दोब्राल अगर इसका color देखेंगे तो color यहां पर बहुत ही पंची है तो जैसे यह कुछ scene है जो के dark scene है तो यहां पर black color जो है आप कुरेट आपको black ही दिखता है तो यह HDR content है जैसे आप देख सकते है HDR content भी आच्छा perform करता है तो आप इसका viewing angle देख सकते हैं अगर कोई भी angle से आप देखते हैं तो picture में आपको ज्यादा फ्रेड नहीं आता है या picture ज्यादा ब्लॉर नहीं होता तो दूसरा angle से भी आप देख सकते हैं अगर यह angle से भी हम देखते हैं तो हमको picture quality काफी अच्छा मिलता है तो next बात करते है इसका off scaling का जिसे कि अगर आप कोई भी 720p resolution से नीचे देखते हैं तो उसका off scaling आपको यह TV में इतना खास नहीं लगता है बट अगर आप HD resolution का देखते हैं या 720p resolution का देखते हैं तो उसका off scaling इसमें काफी अच्छा दिखेगा तो अगर picture quality का बात करते हैं तो picture quality यहां पर आपको काफी अच्छा मिलता है इसका saturation भी आपको काफी इंप्रेस करेगा बट जैसे मैं आपको बता है कोई कोई सीनेशा रहता है जो जगा में saturation और इसका contrast जो है वो disappointment भी कर देता है तो अभी हम इसका sound का बात करते हैं जैसे के इसमें आपको 30 watt का speaker मिलता है जो के 59-52 speaker है तो यहां पर dynos audio दिया गया है तो इसका sound performance से काफी अच्छा है तो यहां पर इसका volume आप सुन सकते हैं जैसे मैं 50 तक volume बढ़ाता हूं तो 70 volume तक अगर आप लेते हैं तो audio quality आपको काफी अच्छा मिलेगा यहां पर bass and treble का combination भी काफी अच्छा है और यह दो speaker जो है उसका output आपको बहुत ही अच्छा लगेगा जैसे यह music हम play कर रहे हैं तो यहां पर जो scene में bass का effect आता है या कुछ को scene में जो treble का effect आता है तो काफी आपको impressed करेगा तो यह एक new channel है तो यहां पर कोई भी भोकाल अगर आप सुनते हैं तो audio quality आपको काफी crystal and clear सुना ही देगा जैसे कि audio में आपको कोई भी disturbance नहीं होगा जैसे कि यह tv dolby audio support करता है तो कोई भी dolby content अगर आप देखते हैं तो उसमें आपको काफी अच्छा output मिल जाएगा तो यह जगह में sound का setting हम check कर लेते हैं जैसे कि sound mode आपको यहां पर मिलता है जैसे standard रहता है, surround रहता है, clarity रहता है and user रहता है, user में अगर आप जाते हैं तो आपको equalizer म का performance काफी अच्छा लगेगा, तो audio out के अंदर अगर आप auto में set कर देते हैं तो यह automatic set करता है system को, अगर आप speaker देते हैं तो only TV का speaker जो है वो play होता है, अगर optical port में कुछ आप connected किया है, तो ओ जागा में optical आप select कर सकते हैं, अगर आप HDMI EARC में कुछ connect किया है, तो यहां से sound quality आपको बहुत ही अच्छा मिलता है, जैसे कि इसका bass and treble combination भी बहुत अच्छा है, अगर आप music सुनते हैं, या कोई movie देखते हैं, या कोई भी vocal बगरा सुनते हैं, तो इसका sound quality आपको काफी impress करेगा, तो next इसका hardware and software के बारे में बात करते हैं, इसमें आपको quad core का processor मिलता है 2GB के RAM मिलता है, जो के बहुत ही अच्छा है, एक TV के लिए और 16GB का memory मिलता है, तो 16GB memory से आपको 11GB something मिलता है, यूज करने के लिए, तो आप बहुत सारे application भी install कर सकते हैं, और high end game बगरा भी इसमें install कर सकते हैं, इसमें आपको Android version 10 मिलता है, तो hardware and software का जो combination है, वो बहुत ही और इसका gaming performance भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है, तो next हम इसका connectivity के बारे में बात करते हैं, जैसे कि इसमें आपको various connectivity मिल जाता है, अगर inputs में हम देखते हैं, तो ये जगा में आपको 3 HDMI port मिलता है, और उसमें 1 HDMI EARC मिलता है, और next आपको AV port मिल जाता है, TV antenna port मिल जाता है, और आपको 2 USB port मिलता है, उसके साथ साथ इसमें आपको Bluetooth मिलता है, तो Bluetooth में कोई भी external speaker बगर आप connect कर सकते हैं, और एक चीज ये TV में missing है, जो के auxiliary port, बाकी लगबग सभी port यहाँ पर मिल जाता है, जितना requirement रहता है एक TV के लिए, तो अभी मैं इसमें एक Red Gear का gamepad connect कर दिया हू तो कुछ game खेल के इसका gaming preference चेक करते हैं, जैसे अभी हमारा पास यहाँ पर Asphalt 8 game है, तो इसको play करते हैं तो game यहाँ पर काफी smoothly play हो रहा है, कोई भी जागा में ल्याख हिल नहीं होता, तो यह Dead Trigger 2 game है, जो के adventure and thriller game है तो यह game को भी आप आच्छा तरीका से control कर सकते हैं तो अबराल अगर gaming performance का बात करते हैं, तो gaming performance यह TV का काफी अच्छा है हम दो game यहाँ पर खेलें, जैसे Asphalt 8 हुआ, या Dead Trigger 2, तो यह दोनो game अच्छा तरीका से perform करता है अगर आपको कोई भी game बगरा install करके इसमें खेलना है, तो आप आराम से खेल सकते हैं एसे भी हमारा चैनल में काफी सरे gaming वीडियो है Android TV का, तो वहाँ पर चेक करके आप कोई भी game इसमें install भी कर सकते हैं और खेल भी सकते हैं तो next हम यह TV का power consumption के बारे में बात करते हैं, जैसे कि ए टीवी 140 watt power consume करता है, running के टाइम में and standby के टाइम में 0.6 watt consume करता है बट यह depend करता है आपका brightness and contrast के उपर, अगर brightness, contrast आप TV का जाधा रखते हैं तो power consumption जाधा रहेगा अगर आप brightness, contrast कम रखते हैं तो आपका TV का power consumption है वो कम हो जाएगा और next में आपको बताना चाहता हूं जैसे कि यह TV में मैं बताया था आपको यहां पे एक microphone दिया गया है यह थोड़ा सा जो orange color का चालू हो गया और यहां पर अगर मैं इसको on कर देता हूं तो यह white हो जाएगा means यह working है अभी white हो गया ओके Google open 4K video तो यहां पर बेठे बेठे आप कुछ भी open करना चाहेंगे तो भी आप आराम से यहां पर open कर सकते हैं ओके Google open Netflix तो जैसे देखें आप voice comment देके कोई भी application open कर सकते हैं कुछ content चाहें तो open कर सकते हैं जैसे के company यहां पर एक camera application भी दिया है अगर आपको video का link करना है तो आप easily कर सकते हैं जैसे के मैं camera यहां पर connect किया हूँ तो tv के साथ तो आपको camera नहीं मिलता है आप कोई भी webcam खरिद के इसको लगा सकते हैं तो यहां पर मैं एक webcam connect किया हूँ तो यह जगा में आप फॉटो भी ले सकते हैं, जैसे कोई भी क्लिक किये तो आप फॉटो भी ले सकते हैं, और अगर आपको वीडियो भी शुटिंग करना है, तो भी आप कर सकते हैं तो next अगर आपको कोई भी वीडियो का लिंग आप्लिकेशन इसमें इंस्टल करना है जैसे मैं previous वीडियो बनाया था जूम करलिंग आप या Google डूर ये जो रिखेसन और उसके थुरू में आप वीडियो का लिंग कर सकते हैं वीडियो आपको देखना है तो स्क्रीन में i wotorn आ रहा है वहां पे क्लिक करके वीडियो आप देख सकते हैं या description में उसका link जो है आपको मिल जाएगा plus point में भी रखों और minus point में भी रखों तो इसके picture में आपको कुछ plus point मिलता है जैसे के कोई-kommen scene में आपको saturation बहुत ही अच्छा लगता है brightness and contrast का combination भी आपको अच्छा लगएगा अगर आप hdr content बगरा देखते हैं वह अच्छा perform करता है local dimming भी काफी आच्छा है तो sound का बात करते हैं, तो इसमें 30W का speaker आपको मिलता है, जिसमें bass and treble का combination आपको आच्छा मिलता है, अगर आप vocal सुनते हैं, music सुनते हैं, या movie बगरा देखते हैं, तो इसका audio quality आपको काफी impress करेगा, next अगर हम game बगरा खेलते हैं ये TV में, तो gaming experience इसका बहुत अच्छा है, connectivity क बात करते हैं, तो connectivity में आपको plus point मिल जाता है, इसमें आपको HDMI EARC मिलता है, जैसे normally ये range का जितना भी TV आता है, उसमें आपको HDMI ARC मिलता है, बट इसमें EARC मिलता है, next plus point आपको इसमें मिलता है, inbuilt mic, जैसे में आपको दिखाया, अगर आप दूर में बेटके भी कोई भी कम हुआ, तो भी इसमें आपको एक camera लगाना है, इसका जो mic है, उसके through में आप conversation कर सकते हैं, तो ये था ये TV का plus point के बारे में, तो अभी हम बात करते हैं, ये TV का minus point के बारे में, तो पहले शुरू करते हैं, हम इसका picture से, तो जैसे में पहले आपको बताया था, कुछ scene में भी दिखता है, जो के ये TV का picture में बड़ा minus point है, अगर upscaling का बात करते हैं, तो ये भी आपको यहां पे थोड़ा बहुत नेराज करता है, जैसे के अगर आप 720p resolution से कम का कोई भी video अगेरा देखते हैं, तो उसका upscaling आपको इतना अच्छा नहीं लगेगा, तो next अगर connectivity में इसका minus point देखेंगे, तो यहां पे आपको auxiliary port नहीं मिलता है, अगर आपके पास पुराना home theater या कोई भी speaker system है, तो connection करने के लिए आपको थोड़ा बहुत दिकत हो सकता है, ये TV में मैं जितना देखा, इसमें आपको कभी कबार lag fill होता है, means कभी कबार application के अंदर भी आप remote को यूज करते हैं, तो कभी कबार वो ह्यांग जैसे हो जाता है, तो वो बड़ा problem नहीं रहता है, जैसे के company आगे जाके उसका software update कर देता है, तो problem solve हो जाता है, तो ये था ये TV का कुछ plus point और कुछ minus point, तो आशा करता हूँ, ये वीडियो आपके लिए कापी helpful रहा होगा, अग अभी आप हमको Instagram आट Twitter में follow कर सकते हैं, और हमारा Facebook का page जो है, उसको like भी कर सकते हैं, अगर अभी तक आपने हमारा YouTube का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी कर लिजिए, क्योंकि इस्टेप के वीडियो में रोज लेके आता हो, तब तक हमारा चैनल देखते रहे है, साउ टेक्नोगाइड आपका दिन सुभ हो.